सुना है यहाँ पर एक यारपोर्ट बनने वाला है तो हलो गैस हल्कम पैक टो माई अट्वेश चनल फिर स्वागत आपने ब्लोग में इस ब्लोग में आपको पता हूं गाई कि से प्रूलिया में रांवे है जो कि बहुत दिना से काली पड़ा हूं और वहाँ पर एक यारपोर्ट बनने वाला है वो निव इस अभी सुना है मैंने लेकिन उसका इजिया बहुत कम लग जानते हैं तो ही पर चुटते हैं और वहाँ पर पासने हूं सही ख्याब किया है तो गाइस अभी मैं पहुंच चुगा उस एयर फिल्ड में एक्चुली मिलिटरी एयर फिल्ड है यह एक्चुली मिलिटरी एयर फिल्ड था अभी नहीं है तो यह जो यार फिल्ड या यह बना गया था 1942 में इसे सेकेंड वाल वार के टाइम यूज किया गया था उसके बाद इसे यूज ने किया गया तो इसकी आला ताप बैठ सकते हो का पिकारा हो चुका है आप सुनाए यहां पर एक एरपोर्ट बनने वाला है तो देखते है कब यहां पर यहां पर आपको भी चांदकरी हो जाएगा जब बनने वाला है अभी तो फिलाल नीज में सुनाए अभी जो तेरे पर दूप आ रहा है इसलिए ठीक से देख नहीं पारे हैं तो पहले इसकी यह इसलिए यहाँ पर गहां सो बुग चुका है अब देख सकतो और इसकी जो एरिया है वह धोतीन किलोमेटर से फेला हुआ है वह आपको दिखा दें अगर यहाँ पर ड्रोन होता तो और भी बहुत ही आच्छा होता विए लेकिन इसमें आपको ठीक से दिखाने ही पार है है हम बिल्कुल एंड में आ चुके हैं यहां पर आके सुट कर रहे हैं यहां पर डेड़न है यहां पर कोई रास्ता नहीं है यहां से जितनी दूर आपको नजर आ रहा हो वहां तक यह फैला हुआ है लेकिन इसमें आवे भी लोरी चलता है इसमें आप देख सकते हैं जिसकी बज़ेशा और भी खाराफ हो चुका है आप देख सकते हैं इस रास्ते भी लोरी जा रहा है आपको जितनी जनकरी जन देनी थी हो मैंने दे दिया अभी चलते हैं घर की तरफ काफी काफी दूप हो चुका है यहां पर प्राइब तो तो कई अब है आप मैं घर को चाओं और मेरी अलते सकतर बहुत ही करण हो जुका है ज़ना देख से बहुत जाथा इसलिए मेरा जो खाला साट था वो खुल के रख दिया था कि बहुत ही जाता है दूब लगता है तो अभी मैं घर आया हूं तो आप जगे नाने बला हूं उसके बाद दोड़ा आरांग करूंगा उसके बाद दित्ते हैं क्या होता है तो अगर वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल का है लेकरन को भी जबूर अगर से ठेक क्यार भाई राइक हुआ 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 है